हाई गाईज, वेलकम तो मैं पाट साला, मैं राज अदुबे आप सभी का पाट साला पर शावत करता हूँ और आज हम आपको एकोनॉमिक्स के अगले लेक्चर में ले चलते हैं जिसमें हम पढ़ने जा रहे हैं रास्टी आई तो हम लोग चर्चा करेंगे रास्टी आई क्य है और रास्टी आई में आपको क्या-क्या कोशन मिलते हैं कैसे-कैसे कोशन इसको बन इसमें बनते हैं और रास्टी आई में क्या पढ़ना है ठीक तो सबसे पहला प्रस्ण कि रास्टी आई मतलब नेशनल इंकम नेशनल इंकम होती क्या है नेशनल इंकम मतलब एक वर्ष एक financial year वित्टी वर्ष का मदलब है financial year ठीक एक वित्टी वर्ष में देश में कहां पर देश में दूसरा तथ तो क्या है देश में उतपादित प्रोड़क्टिड उतपादित वस्तु और सेवा क्या वस्तु और सेवा तो दो चीज़े यहां ध्यंदेने वाली है कि हम क इसे कहेंगे राष्टियाय क्या है तो एक बित्ती वर्ष में देश में उत्पादित वस्तुमों और सेवाओं का कुल मौद्रिक मूल्य क्या है राष्टियाय का मतलब होता है कि एक बित्ती वर्ष में देश में उत्पादित वस्तुमों और सेवाओं देश में एक फाइनें मोले अगर इनको जोड लिया जाए तो आपकी क्या निकल जाएगी रास्टी आए लेकिन यहां दो चीजे ध्यान रखी जाती है कि किसी भी चीज की दोहरी गड़ना नहीं की जाती क्या नहीं की जाती दोहरी गड़ना मतलब डिवेल काउंटी तो नेशनल इंकम वो फैक्टर है जिसमें एक financial year में देश में उत्पादित सर्विस और वस्तुओं के total मौद्रिक मूल्य की दोहरी गड़ना जिसकी न की गई हो इसे ही रास्टी आए कहेंगे तो दो चीजे यहां आपको समझ में नहीं आई होंगी एक तो मौद्रिक मूल्य और दूसरी दोहरी गड़ना तो इन दो चीजों पर फोकस करने के लिए अगर हम लोग एक example उठाएं तो शायद यह बेहतर तरीके से समझा जा सकता है ठीक तो एक example देखते हैं कि रास्टी आए में दोहरी गड़ना क्या है और कैसे इसे रोका जाता है क्या तरीका है इसका ठीक तो माल लीजिए किसान ह कोई किसान जो गेहूं का उत्पादन करता है किसान अगर गेहूं का उत्पादन करता है तो गेहूं का उत्पादन वो बेचेगा भी उसने माल लीजिए 10 रूपय का गेहूं बेचा और 10 रूपय का गेहूं उसने चक्की वाले को बेचा जो आटा बनाता है ठीक चक्की वा और इस आटे को एक दूसरे उद्ध्योग वाले ने खरीदा आटे को बेकरी उद्ध्योग वाले ने खरीदा और बेकरी में इस ने इस आटे से क्या बनाया ब्रेड और इसे 10-10 रूपए के 4 पैकेट ब्रेड बनाये और 40 रूपए में बेच दिया ठीक तो यहां पर एक किसान जो गेहूं उत्पादन कर रहा है उसकी तीन बार विक्री हुई गेहूं यहां भीविका यहां भीविका और यहां भीविका तो यहां ध्यान देने वाली बात है जब सरकार किसी आय का आकलन करती है भारत में राष्ट्री आय का आकलन CSO दोरा किय जाता है Central Statistical Organization वारा तो भारत में जो सरकार आडिट करेगी तो किसान का कुल उत्पादन 10 रुपया चक्की वाले का उत्पादन 15 रुपया इसका उत्पादन 40 रुपया तोटल प्रोडक्शन हो गया 65 बट यहां समस्थ्या यह है कि यह 10 रुपया इसका उत्पादन यहां भी जुड़ा हुआ है यहां भी जुड़ा हुआ है तो 10 रुपय की दो बार गड़ना एक्स्ट्रा हुई है और दूसरी सबसे बड़ी बात कि इसका उत्पादन मात्र 5 रुपया है क्योंकि 10 रुपय में तो इसलिए गेहु खरीद आई था तो यहां पर उत्पादन कितना है म इतल 25 निकाल दें तो एक्शुल उत्पादन कितना है 40 तो इसका आंतिम मौदरिक मूले कितना हुआ 40 तो 10 रुपय किसान का गेहु कहां पर भिका कितने में 40 में भिका clear wha यह तत्र एक बार मैं और इसे repeat करता हूं कि किसान है जो 10 रुपय का गेहु उत्पादन करता है और उसे बेशता है चक्की वाले को चक्की वाला इसका आंटा बना के 15 रुपय में बेशता है तो चक्की वाले का उत्पादन है 5 रुपया क्योंकि 10 रुपय तो उसकी ला उत्पादन है तो 10 रुपिया इसका उत्पादन पांच रुपिया इसका उत्पादन और 25 रुपिया इसका उत्पादन कुल उत्पादन हुआ देश में 40 रुपिया लेकिन अगर सबका उत्पादन एक साथ जोड़ा जाये तो उत्पादन कितना आता है 65 तो अगर दोहरी में वस्तुओं और सेवाओं का जो कुल उत्पादन होता है वही कहलाता है आपका रास्टी आय और रास्टी आय की गड़ना करने में दोहरी गड़ना को रोक दिया जाता है दोहरी गड़ना नहीं की जाती ओके तो देखते हैं कि अगर भारत में रास्टी आय की गड़ना कब से सुरू हुई किसने सबसे पहले की और कैसे कैसे हमने राष्टी आय की गढ़ना करनी सुरू की तो इसके लिए हम भारत के इतिहास की तरफ थोड़ा सा चलते हैं तो राष्टी आय जिसे आप नेशनल इंकम कहते हैं इसकी सबसे पहले गढ़ना 1868 हिस्बी में दादा भाई नरोजी किसने दादा भाई नरोजी ने किया किसने किया दादा भाई नरोजी ने इन्होंने बताया कि भारत की राष्टी आय राष्टी आय है 340 करोड और प्रति ब्यक्ति आय पर कैपिटा इनकम प्रति ब्यक्ति आय इन्होंने बताया 20 रूपए वारसिक ये दोनों गढ गड़ना कैसी है वारसिक है तो भारत में रास्ति आये की गड़ना सबसे पहले की दादा भाई नरो जी ने 1868 में और इन्होंने बताया कि देश की रास्ति आये कितनी है 340 करोड और प्रतिवेक्ति आये है 20 रुपया ये सारे बुद्धे इन्होंने अपनी पुस्तक पावर् अन ब्रिटिस रूल इन इंडिया में बताया अन ब्रिटिस रूल इन इंडिया में इनकी एक किताब है पावर्टी अन अन ब्रिटिस रूल इन इंडिया इस पुस्तक में इन्होंने बताया कि भारत की रास्ति आये 340 करोड प्रतिवेक्ति आये 20 रुपया लेकिन एक समस्य समस्य यह थी कि दादा भाई नरोजी कोई अर्श सास्त्री नहीं थे यह एक राजनेता थे समाज सुधारक थे सामाजिक प्राणी थे तो इनकी यह गड़ना जो है बैज्यानिक गड़ना नहीं मानी जाती यह प्रथम जरूर है लेकिन बैज्यानिक नहीं तो राश्त्रिया क प्रथम बैज्ञानी गड़ना जो है शुरू की गई वीके आरवी राओ के द्वारा किसके द्वारा वीके आरवी राओ वीके आरवी राओ ने भारती अर्थ ब्यवस्था का अध्यन किया उन्नीस सो चब्विस से लेके उन्नीस सो तीस तक इन्हों ने भारती अर्थ ब्यावस्ता का अधन किया और निसकर्स निकाला कि भारत की राष्टी आए है भारत की राष्टी आए जो है 76 रूपए प्रतिविक्ति आए से मल्टिप्लाई करने से निकलेगी मतलब प्रतिविक इन्हों ने बताया पर कैपिटा इंकम 76 रुपे और इन्हों ने BKRB राउ साब ने भी एक किताब लिकी जिसे आप कहते हैं नेशनल इंकम इन ब्रिटिस इंडिया इस पुस्तक में इन्हों ने बताया कि भारत की प्रतिविक्ति आए है 56 रुपे और अगर इसे भारत की जनसंख्या से गुड़ा कर दिया जाए तो भारत की राश्टिया आए निकल जाएगी BKRB राउ एक वैज्ञानिक थे एक आर्थिक वैज्ञानिक थे और सास्त्री थे और इन्हों ने जो है पहली वैज्ञानिक गड़ना की तो दो प्रस्ण आहां से बनते हैं एक भारत में राश्टिया की गड़ना सबसे पहले कप की गई तो राश्टिया की गड़ना सबसे पहले 1868 में की गई किस ने किया नरोजी साहब ने किया और पहली वैज्ञानिक गड़ना अगर पूछता है प्रस्ण पहली वैज्ञानिक गड़ना किस ने की तो पहली वैज्ञानिक गड़ना वीके आर्बी राव ने की और वीके आर्बी राव ने जो पुस्टक लिखे उसका नाम है नेशन इनोंने बताया उत्पादन लागत प्रणाली एक मतलब प्रडक्शन कास्ट स्टम और दूसरा आय निर्गत प्रणाली ठीक दो तरीके इनोंने अपनाये एक इनोंने अपनाया उत्पादन लागत प्रणाली और दूसरा अपनाया आय निर्गत प्रणाली मतलब किसी वस्तु के उत्पादन में क्या कास्ट आ रही है और दूसरी कि किसी आय होने किसी उत्पादन में क्या इनकम हो रही है तो आए में उत्पादन में जो कास्ट आ रही है और इनकम कितनी हो रही है इस आधार पर इनों ने राश्टी आए का अगलन किया और जिस बुस्तत में यह फार्मूला इनों ने बताया भारत में आज भी इसी फार्मूले के आधार पर राश्टी आए की गड़ना की जाती है तो यह रहा भारत में राश्टियाय का इतिहास लेकिन जब भारत स्वतंद्र हुआ तो उस समय भारत में राश्टियाय की गड़ना करने के लिए एक कमेटी बनाई गई जिसका नाम है NIC National Income Committee कौन सी कमेटी थी वो? NIC पहले आप इसे नोट कर ले फिर मैं आगे बढ़ता हूँ NIC के बारे में आपको बताता हूँ या इसका स्कीन सोट ले ले तो NIC का गठन किया गया स्वतंद्रता के बाद तिक NIC National Income Committee जिसे राश्टियाय समिति भ्या कहा जाता है NIC का गठन हुआ 1947 में स्वतंद्रता के बाद और इस कमेटी में चेर्मेन बनाए गए PC महाल नोविस कौन था अध्यक्ष इसका PC महाल नोविस PC महाल नोविस इसके अध्यक्ष बनाए गए और इसके दो जो है सदस से बनाए गए ये महोदे इसके अध्यक्ष थे clear और इसके साथ साथ इसके सदस्य दो बनाए गए, सदस्य इसके दो थे, एक है VKRB राउ, VKRB राउ महोदे, और दूसरे सदस्य इसके बनाए गए DR गाडगिल, कौन? DR गाडगिल महोदे, इसके सदस्य बनाए गए, तो PC महल नोविस की अदक्षता में, National Income Committee का गठन किया गया, और इसके दो सदस्य भी थे, VKRB राउ और DR गाडगिल, ठीक, इन लोगों ने मिल करके, भारती अर्श ब्यवस्था का, तीन वर्सों तक अध्धन किया, कितने वर्सों तक? तीन वर्सों तक 1948 से 49, 1948 to 1949, 1949 to 1950, 1952, 1951 तीन वर्सों तक भारती अर्ष ब्यवस्था का अध्धन किया और अध्धन के बाद इन लोगों ने भारती राष्टियाए डिसाइड की 1951 में 8,650 करोड रूपए तो NIC जिसे आप National Income Committee केते हैं इसने तीन वर्सों तक भारती अर्ष ब्यवस्था का अध्धन किया 48,49, 49,50 और 85,50 और इसके बाद इन्होंने 8,650 करोड रूपए भारत की वार्षिक राष्टियाए बताई क्योंकि राष्टियाए के आकड़े सदय वार्षिक होते हैं क्योंकि एक बित्ती वर्स में इनकी गड़ना की जाती है तो इसके साथ साथ इन्होंने प्रतिव्यक्तियाए, P.I. per capita income भी बताया ये थी N.I. national income और per capita income बताया 246.90 पैसे, 246.90 पैसे ठीक, 246.90 पैसे इन्होंने बताया भारत की राष्टियाए कब 1951 इसके बाद राष्टियाए की गड़ना करने की जिम्मेदारी CSO को दी गई किसको CSO, केंद्रिय सांखे की संगठन CSO, भारत का एक केंद्री संगठन है इसका काम है प्रति वर्स भारत में राष्टियाए कहां गलन करना और यह भारती अर्थ ब्यवस्था का अध्धन करता है तो पहले आप इसे नोट कर लें फिर एक बार रिपीट कर देता हूं NIC का गठन किया गया 1947 में इसके अध्यर्च बनाए गए PC महाल नोविज और 210 के VKRB राओ और DR गाडगिल बनाए गए और इन्होंने तीन वर्ष अतक भारती अर्थ ब्यवस्था का अध्धन किया 48,49,49,50,51 और 8,650 करोण इन्होंने रास्ति आयब बताया और प्रतिवेति आयब बताया 246 रुपए 90 पैसे तो इनी के सिपारिश पर आपके अहां CSO की अस्थापना की गई तो थोड़ी सी चर्चा CSO की और CSO के कार्यपनालियों की भी हम यहां कर लेते हैं फिर हम रास्ति आयब की ओधारणाओं पे चर्चा करेंगे क्यों? नोगि CSO आपका केंदरी संगठन है और यह प्रतिवर्ष भारत की रास्ति आयब का आगलन करता है आगलन करने के बाद यह एक पुस्तक भी प्रकासित करता है जिसे आप रास्ति लेखा सांखिकी कहते हैं और उसे वाइड पेपर या स्वेत पत्र भी कहा जाता है तो CSO भारत में जब अस्था पिछ हुआ CSO, CSO ने पूरी अर्थ ब्यवस्था को तीन छेत्रों में बाड़ा कितने छेत्रों में? तीन छेत्रों में CSO भारती अर्थ ब्यवस्था को तीन छेत्र में बाड़ता है वो है प्राइमरी सेक्टर इसे आप कहेंगे प्राथमिक छेत्र कौन सा छेतर कहलाता है प्राथनिक छेतर दूसरा सेकेंडरी सेक्टर जिसे आप कहते हैं दुतियक छेतर ठिक और तीसरा है ठिक थर्डरी सेक्टर जिसे आप कहते हैं तृतियक छेतर ठिक तृतियक छेतर तो ये तीन छेतरों में भारती अर्थ ब्यवस्था को बांटता है औ और इन तीन छेत्रों को 14 उप छेत्रों में पूना ही डिवाइड करता है। मित्रों एक बात बताएं। पहले के एकजाम में प्रात्मिक दुतियक और तृत्यक छेत्र पूछे जाते रहे हैं। लेकिन बिगत कुछ वर्सों से प्राथमिक दुतियक और तृतियक छेत्र के बारे में चर्चा नहीं होती बलकि इनके जो उप छेत्र हैं उनके विशे में सवाल बनते रहे हैं तो CSO इन तीनों छेत्रों को फिर से सब्डिवाइड करता है 14 extra sectors में तो प्राथमिक छेत्र को पहले 4 छेत्रों में दुतियक छेत्र को फिर 3 छेत्र में और तृतियक छेत्र को फिर 7 छेत्र में टोटल 14 छेत्रों में इसका डिवाइडेशन CSO द्वारा किया जाता है तो जब आप CSO की चर्चा करते हैं, तो आप प्राथमिक चेत्र दुतियक चेत्र और तिर्थियक चेत्र की चर्चा करते हैं, तो जब CSO की आप चर्चा करेंगे, तो प्राथमिक चेत्र को कहेंगे आप क्रिसी चेत्र, क्योंकि प्राथमिक चेत्र को क्रिसी चेत्र माना जात जुतियक छेत्र को आप कहेंगे उद्धvirोग छेत्र और तितियक छेत्र को आप कहेंगे सेवा छेत्र तो CSO पूरी अर्थ ब्यवस्था को इनी तीन छेत्रों में बांट करके पढ़ता है और इनका प्रोडक्शन निकालता है इसका आध्यन करता है कि किस छेत्र से कितनी इंकम हुई और उस इंकम को कल्कुलेट करके वार्सिक आंकडा जारी करता है तो जो प्रस्ण बनते हैं कि कोईला किस छेत्र का भी से है प्राथमिक छेत्र का या दुट्यक छेत्र का ठिक या पेट्रोलियम किस छेत्र का भी से है प्राथमिक छेत्र का या दुट्यक छेत्र का लकडी के उद्यों किस छेत्र का भी से है या लकडी के बने हुए फरनीचर किस छेतर के में सामिल किये जाते हैं यह सारे प्रस्ण यहाँ से बनते हैं तो हम लोग इसी भी थोड़ा सा काम करेंगे कि प्राहथमिद दुत्यक और चेत्यक चेत्रों का जब सब डिवीजन है, इसे हम कैसे हिट करेंगे, कैसे पकड़ेंगे कि कौन सा छेतर प्राथमिक छेतर में सामेलोगा और कौन सा छेतर दूतियक छेतर में सामेलोगा या बार-बार आपका confusion बना रहता है आज इसे हम दूर करने की कोशिज करते हैं तिक तो आते हैं प्राथमिक छेतर पे सबसे पहले कि प्राथमिक छेतर जिसे आप primary sector कहते हैं उ चार छेत्रे मटा वो कौन कौन से थे सबसे पहले इसे कहा गया क्रिसी अग्रिकल्चर दूसरा सेक्टर है इसका खनन माइनिंग खनन और तीसरा सेक्टर है इसका बन उद्योग बन उद्योग मतलब फारेश्ट के जो उद्योग होते हैं लकडियों के जो उद्योग हैं और च तो पहले कृशी, फिर खनन, फिर वनुद्योग और फिर पशुपालन और मस्दालन यहाँ पर एक सेक्टर आपको बार-बार कन्फ्यूज करता है यह और यहीं से बार-बार कन्फ्यूजन क्रियेट होता है क्योंकि खनन के माध्यम से कोईला भी निकलता है और खनन के ही माध्यम से पेट्रोलियम भी निकलता है लेकिन दोनों को अलग-अलग छेत्रों में शामिल किया गया है कारण कि ये टोटल के टोटल छेत्र को क्या कहा जाता है कृसी छेत्र और कृसी छेत्र की विशेष्ता ये है कि प्रकृति से जो उत्पाद आपको प्राप्त होता है, जब उसे आप उसी रूप में उपयोग में ले लेते हैं, उसी रूप में आप खरीद लेते हैं, तो ऐसे समस्थ छेत्रों को लगबग इस प्राथमिक छेत्र में शामिल किया जाता है, ठिक, कृसी छेत्र में गिहू में खनन किया जाता है उस स्वरूप में इस्तेमाल नहीं किया जाता बलकि यहां से वा कच्चा माल के तौर पे स्वन किया जाता है इसके बाद वो तेल सोधनसाला में जाता है तेल सोधनसाला में ठीक रिफाइंदीज में जाता है उसके बाद वहां से फिल्टर होके आता है मारे उपयोग में आता है मतलब जब कोई प्राथमिक छेत्र का उत्पाद किसी उद्योग में जा करके फिल्टर हो करके आए या उसे सुधारा जाए इसके रूप में आतार में परिवर्तन किया जाए तो वह प्राथमिक छेत्र का उत्पाद नहीं रह जाता मतलब जैसे एक अगर नदी का पानी आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो अगर डिबबा बंद पानी आप इस्तेमाल कर रहे हैं खरीच करके जो कि फिल्टर किया हुa है तो वह दूतियक छेतर में सामिल हो जाएगा क्योंकि वो उद्योग छेतर से होता हुआ आया है तो जब आप राश्ती आय की गड़ना करते हैं तो पहले प्राथमिक छेत्र को चार उप छेत्रों में बाढ़ते हैं सियस्तों के द्वारा ये गड़ना की गई है और इसमें एकरसी छेत्र, खनन छेत्र, बनुद्योग, पशुपालन, मस्यपालन ये चार सेक्टर सामिल किये जाते हैं इसे नोट करिए, फिर उसके बाद हम लोग चलते हैं दूतियक छेत्र पे या सेकंडरी सेक्टर पे, कोशिश करिए कि एगर इसका इसकी इसकी इसाट ले ले तो काफी जुल्दी हो जाये करीगी तो प्रात्मिक छेत्र के बाद आता है नंबर किसका, सेकंडरी सेक्टर का, ठीक, सेकंडरी सेक्टर का इसे आप दूतियक छेत्र भी कहते हैं दुतियक छेत्र को जो है तीन भागों में डिवाइड किया CSO ने दुतियक छेत्र को तीन भागों में डिवाइड किया वो तीन भाग कौन कौन से हैं एक है निर्माड उद्योग निर्माड उद्योग ऐसी इंडस्ट्री जो कि प्रैमरी सेक्टर से कच्चा माल ले और कोई नई चीज बनाए प्रैमरी सेक्टर से राव मटेरियल ले और किसी चीज को बिल्ड करे या निर्माड करे ठिक तो निर्माड उद्योग होगा दूसरा सेक्टर है वी निर्माड उद्योग वी निर्माड उद्योग ठीक और तीसरा सेक्टर है उर्जा एनर्जी और जलापूर्ती वाटर सप्लाई ठीक तो निर्माड उद्योग जब प्राइमरी सेक्टर से कच्चा माल लेंगे और सेकंडरी सेक्टर में उसका जो है कोई नया मेटेरियल तयार करेंगे उससे निर्म निर्माड उद्योग है लेकिन अगर उसी उत्पाद को फिर से बनाया जाए मतलग निर्माड उद्योग से कच्चा माल ले करके किसी वस्तुका फिर से निर्माड किया जाए जैसे लोहे के काले तार को पॉलिस किया जाए तो यह किसमें आएगा बे निर्माड उद्योग में साथ-साथ उर्जा और जलापूर्थी तो सभी प्रकार की एनरजी जितने भी आपके उर्जा उर्जा प्राप्ट होती है इन्दसेंस इलेक्रिक उर्जा या मेकेनिकल उर्जा ये सारी किसमें आएगी सेकंडरी सेक्टर में जलापूर्थी अगर नदी का बहता हुआ जल इस सेक्टर हो गए साथ अब बच्चे कितने क्योंकि CSO ने एकोनामी को 14 उपभागों में सब सेक्टर में डिवाइट किया था जिसमें साथ आपने देख लिया अब बच्चे साथ साथ को कहां सामिल किया है थर्ड सेक्टर तृतियक छेत्र में जिसे आप किस नाम से जाने थे है सेवा छेत्र से सेवा का मतलब यह नहीं होता कि हाथ पैर दबाना सेवा का मतलब होता है सर्विस प्रवाइड करना ठीक सर्विस प्रवाइड करना इन दे सेंस जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो मैं सर्विस कर रहा हूं ठीक आपके परिवार में कोई नो कोई कहीं नो कोई से साथ छेतर है इस पे हम लोग चर्चा कर लेते हैं यह साथ सेक्टर है सबसे पहले आता है बैंक बीमा और संचार तो बैंक आपके लिए क्या उत्वत कराती है आपके पैसे लेती है जमा करती है और आपको कहीं और जरूत होती है तो उस पैसे को यहाँ जमा करके सर्विस सेक्टर की भिसेवस्तु है। दूसरी रेल और यातायात। ये भी शर्विस सेक्टर की भिसेवस्तु है। तीसरा छेतर इसका कौन सा है। विदेशी संब्योहार। विदेशी सम्योहार का मतलब होता है कि यदि किसी विदेशी व्यक्ति के द्वारा या किसी विदेशी कंपणी के द्वारा आप कोई सर्विस ले रहे हैं तो वा कहलाएगा विदेशी सम्योहार उसके बाद चौथा सेक्टर है सार्वजनिक प्रसासन जो आपका एड्मिस्टेशन है सार्वजनिक प्रसासन और सासाथ सुरक्षा ठीक जैसे पूलिस वाले आपको सर्विस देते हैं समस्या क्रियेट करने पर दूसरे प्रकार की सर्विस और समस्या में आने पर आपकी सुर रहा है और सुरक्षा, डिफेंस डिपार्टमेंट भी आपको सर्विस दे रहा है पांचमा सेक्टर है ब्यापार, होटल और रेस्त्रा रेस्त्रा मतलब रेस्त्रोडेंट ब्यापार एक बिचोलिया है जो गाउं से गेहों खरिता है और सहर में लाके बेश दे रहा है वो क्या कर रहा है ब्यापार कर रहा है तो कर क्या रहा है उसका उत्पादन कुछ नहीं है उसका उत्पादन क्या है कि वो गाउं से सामान खरिता है और सहर में बेश देता है तो प्यापार भी सर्विस सेक्टर में आएगा, होटल, आप जाते हैं, रात रुकते हैं, वहाँ दो प्रकार की शुवधाये मिलती है, एक, तो आपको उस बिल्डिंग की सुवधाया मिलती है, जिसमें आप रुके हुए हैं, साथ ही साथ, वहाँ पर आपको सफाई कर्मचारी स लेकर के होटल के बेटर तक उफलब कराई जाते हैं, तो वहाँ दो प्रकार की शेमाई आपने लिए, इसलिए इसे अलग रखा गया, रेस्टरा, रेस्टरेंट जाते हैं, खाते पीते हैं, वहाँ भी आपको सर्विस टैक्स पे करना होता है, तो कितने हो गए, पाँच, स्थाई प्रापर्टी है, अचल संपत्ती है, जैसे आपका मकान हुआ, या आपकी खेती हुई, या आपकी अस्थाई संपता है, तो यदि आपके खेत में गेहूं बोया जा रहा है, और उत्पादन हो रहा है, तो अगर उसी जमीन को आपने किराए पर उपलब्द करा दि आवास, आवास और होटल एक जैसी कीज़ नजर आ रही है, लेकिन यहाँ थोड़ा सा माइनर डिफरेंस है, अगर आप अंतर करना चाहें तो कर लेते हैं, यदि आप किसी होटल में गए, तो होटल के कमरे में ज़ाडू नहीं लगाते, रेयरेस आप ज़ाडू लगाते है लेकिन अगर कहीं किराये पर कमरा लेके रहते हैं, तो उस कमरे की साफ सफाई से लेके सारी ब्यवस्था देखना आपकी जिम्मेदारी, मतलब यहाँ पर मानमी सुविदा और आवासी सुविदा दोनों उपलब्द होती है, यहाँ पर सिर्फ बिल्डिंग सर्विस देती ह ना कि ब्यक्ति सर्विस देता है, यह छे छेतर हो गए और सातमा सेक्टर है अधर्स, सातमा सेक्टर क्या है अधर्स या अन्य, ठीक, तो आर्थ ब्यवस्था कि यह साथ सेक्टर जो है तृतियक छेतर में सामिल किये जाते हैं, तो जैसे मैं फिर रिपीट करता हूँ कि प् और तिर्टियक छेत्र को कृसी छेत्र, द्योग छेत्र और सेवा छेत्र के नाम से जाना जाता है और इन्हें कुल 14 हूप भागों में बाटा गया है, 14 में 4 कृसी छेत्र में शामिल है, 3 जो है वो द्योग छेत्र में सामिल है और इसके साथ 7 सेत्र जो है ये तिर्टियक छेत या सेवा छेत्र में शामिल किए जाते हैं थीक इसके बाद चलते हैं कि अर्ट ब्यवस्था की ओधानाे ठीक अर्च ब्यवस्था की ओधानाओं के साथ साथ जब आप व्या सदू यंप रास्टिवीसmara में परते हैं यो बाद मैं पड़ते हैं तो डीप जीएनपी इन्प एंड़ी पी एनन्प बढ़ते हैं तो देखते हैं कि यह राष्टी आई की आउधार्णाएं और अर्थ ब्यवस्था की आउधार्णाएं क्या है इसका इसकी इसकी निसाट ले लिजे तो इसे हटाते हैं अर्थ ब्यव राश्टी आई की अवधार्णाए नेशनल इनकम राश्टी आई की अवधार्णाए अवधार्णाए नेशनल इनकम इसे आप कहेंगे की राश्टी आए की क्या क्या क्सेप्ट हैं देखें जितने अर्षास्त्री उतने इकानशेप्ट लेकिन जब उन्हें समराईज किया जाता है तो नेशनल इनकम को ग्याद करने के चार कॉंसेप्ट सबसे प्योड निकल के इन्हें आप कहते हैं GDP, दूसरा कॉंसेट है NDP और दो और कॉंसेट इसके हैं GNP और NNP, ठीक GDP ग्रास डॉम्एटिक प्रोडक्ट, ग्रास नेशनल प्रोडक्ट नेट नेस्नल प्रोड़क्ट यह 4 उधाना है महतवपूपूर है और यहीं मुख्य है राष्टी आए को मापने़ के लिए राष्टी आए का सबसे उत्तमquently होता है एनन्पी बे सबसे बहतर राष्टी आए प्योर राष्टी आए यही मानी जाती है तो इनको ये के करके हम पढ़ेंगे और इनका डिफरेंस देखेंगे कि इनमें क्या अंतर है क्या डिफरेंस हैं इन दोनों में तो सबसे पहले चलते हैं GDP पर GDP को कहते हैं ग्रास डोमेस्टिक प्रोड़क्ट इसे क्या कहेंगे हिंदी में सकल घरेलू उत्पाद तो सकल घरेलू उत्पाद की जहां तक बात है सकल का मतलब होता है ग्रास इंगलिस में से कहेंगे सकल का मतलब है पूरा घरेलू का मतलब है जो घर में उत्पादन हुआ हो उत्पाद क अगर उसका मतलब आप समझ रहे हैं production तो एक बात हम सिंपल सी यहां करते हैं कि आप अपने घर के किस सामान को घरेलू कहते हैं प्रायह जो आपके घर में बनाया जाता है घर में उसका उत्पादन होता है तो यह हम अपने देश के उत्पादन की बात करें यहां हम किसकी अर् को अगर आप घर माल लें तो भारत की सीमा रिखा के अंदर जिन चीजों का उत्पादन हो रहा है अगर उसका मोनेटरी प्राइज या मौदरिक बैलू निकाल ली जाए और से कल्कुलेट कर लिया जाए तो आप क्या प्राप्त करेंगे GDP अगर दो लाइन में इसे कहें तो ए एक निश्चित समयावद में भारत की भावगोलिक सीमा के अंदर उत्पादित वस्तुओं और सेमाओं का कुल मौदरिक मोली का कहलाता है सकल घरेलू उत्पाद तो यहाँ दो तीन चीजें उबर करके आई पहले GDP में देख लेते हैं कि एक बित्ती वर्स क्या है एक बित् अप्रेल से 31 मार्च तक ठीक एक अप्रेल से 31 मार्च तक आपका फाइनेंसियल एर है तो एक बित्ती वर्स में किसी भी देश की अर्थ ब्यवस्ता में उत्पादित वस्तु प्लस सेवा इन दोनों का जो मौद्रिक मूल्य है इन दोनों का मौद्रिक मूल्य एक बित्ती वर्स में वस्तु और सेवा का मौद्रिक मूल्य जिनका उत्पादन कहा हुआ हो भोगोलिक सीमा के अंदर मतलब उस देश की सीमा रेखा के बार्डर के अंदर हुआ हो तो यदि एक बित्ती वर्स में किसी देश की बहोगोलिक सीमा के अंदर जो वस्तु और सेवा उत्पादन होई है उसका मौद्रिक मूल निकाल लिया जाए तो क्या मिलेगा आपको सकल घरेलू उत्पाद मिलेगा ये कहलाता है ग्रास जोमेस्टिक प्रोड़क्ट एकदम इसी से मिलता जूलता दूसरा कॉंसेट आपको मिलेगा NDP NDP मतलब नेट डोमेस्टिक प्रोड़क्ट प्राया हाप लोग डिबबंद सामान खरीते होंगे उस पर लिखा रहता है net weight net weight का मतलब होता है शुद्ध वज़न तो यहां भी net का मतलब है शुद्ध लेकिन यहां n का मतलब है नेट और नेट को कहते है शुद्ध लेकिन अर्चसास्त्र की भासा में इसे कहा जाता है निवल अंग्रेजी में नेटको एकोनॉमी की भासा में क्या कहेंगे निवल निवल का मतलब होता है pure, pure production तो यह बी किसी वस्तु के जो ये उत्पादन हुआ चाहे वस्तु का उत्पादन हुआ चाहे सेवा का उत्पादन हुआ जब भी किसी वस्तु का उत्पादन होता है तो उसमें घिसावत होती है ठीक उसमें घिसावत मतलब depreciation आता है और अगर कुल उत्पादन में से depreciation निकाल दे मतलब GDP GDP में से अगर depreciation निकाल दे तो जो उत्पादन बचेगा वो क्या कहलाएगा वो कहलाएगा NDP क्या कहलाएगा NDP ठीक तो NDP निकालने के लिए एक फार्मूला भी इस्तेमाल किया जा सकता है कि NDP is equal to NDP is equal to GDP minus हरास या घिसावट या depreciation क्या कहेंगे हम इसे हरास घिसावट या इसी को कहा जाता है depreciation ठीक तो NDP निकालने के लिए शुद्ध आय निकालने के लिए क्या आप करेंगे GDP में से हरास या घिसावट को निकाल रेंगे तो आज के लेक्चर में GDP और NDP ही हम लोग इसके आगे के लेक्चर को continue करेंगे अपने अगली क्लास में जिसमें हम लोग देखेंगे GNP और NNP तो अगर ये लेक्चर आपको समझ में आया हो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा कमेंट जरूर करिएगा और कोशिश करिएगा इसे जितना सेयर कर सके उसे शेयर भी करिएगा ओके फ्रेंड्स थैंक यू